हेलो फ्रेंड्स, पिछले एक दशक से विश्व के अलग अलग हिस्सों में सुनी जा रही आसमान से आने वाली इस रहस्यमय आवाज़ का राज क्या है? आसमान से आ रही रहस्यमयी आवाज़ को जब कई लोगों ने रात को सुना तो उन्हें लगा कि ये कोई सपना है, लेकिन जब ये चिंघाड़ने जैसी आवाज़ कनाडा, यूक्रेन, अमेरिका, जर्मनी और बेलारूस के कई इलाकों में दिन में भी सुनी गई और जब इन सुनने वालों ने अपने अनुभव इंटरनेट पर साझा किए तो इसे सपना समझने वालों को पता लग गया कि ये हकीकत है। 2008 में बेलारूस से इस तरह की आवाज़ का पहला वीडियो यूट्यूब पर अपलोड किया गया और उसी साल ऐसी ही अजीब कान फाड़ने वाली आवाज़ का वीडियो अमेरिका से अपलोड किया गया। जर्मनी में इस आवाज़ को सुनकर तो एक बच्चा डर के मारे अपनी जगह पर खड़े खड़े जम सा गया। कनाडा में कनाडा के किम्बली वुके जो इस आवाज़ को एलियन की आवाज़ मानते हैं, पहले इसे जून 2003-13 में रिकॉर्ड किया और इस साल यानी 7 मई 2015 को फिर से वही आवाज़ रिकॉर्ड की। ब्रिटिश कोलंबिया के टेरेस इलाके में की किम्बरले ने सुबह साढ़े सात पर यह अजीब आवाज़ सुनी तो उसने वहाँ की कंस्ट्रक्शन कंपनी से इस बारे में सफाई मांगी। किम्बरले को लगा कि उनके इलाके में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, जिस वजह से ये आवाज़ें आ रही है। कंस्ट्रक्शन कंपनी ने जवाब दिया कि उस इलाके में उनका कोई काम नहीं चल रहा है। किम्बरले ने ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड कर दिया, जो स्ट्रेंज साउंड इन टेरेस के नाम से प्रसिद्ध हो गया। इंटरनेट के एक सर्वे में लोगों ने इस आवाज़ के अलग अलग कारण बताए हैं, जिनमें से कुछ ये है। पृथ्वी के गर्भ में जब सिलिकॉन और मैग्नीशियम की प्लेटलेट्स जगह बदलती है तो इस तरह की अजीब आवाज़ पैदा होती है। वातावरण के दबाव के कारण भी इस तरह की रहस्यमयी ध्वनि पैदा होती है। ट्रेन की पटरियों से भी ऐसी ध्वनि पैदा हो सकती है। कई लोगों का मानना है कि एलियन जब अपने स्पेसशिप से धरती का चक्कर लगाते हैं तब भी ऐसी चिंघाड़ने जैसी आवाज़ उत्पन्न होती है। अफवाह तो ये भी है कि रूस अपने किसी हथियार का चोरी छिपे परीक्षण कर रहा है, लेकिन सोचने वाली बात यह है कि फिर रूस के बाहर के देशों में ये आवाज़ कैसे सुनाई देती है। सात हाथियों के चिंघाड़ने की आवाज़ और आसमान में प्रभु यीशु की आकृति बनना आने वाली कयामत का संदेश है। इसका अर्थ है जल्द ही दुनिया का विनाश होने वाला है। ओक्लाहोमा यूनिवर्सिटी के भूवैज्ञानिक डेविड डेमिंग हम नाम से इस घटना के बारे में अपने तथ्य पेश करते हैं। अजीबोगरीब और नापी ना जा सकने वाली इस रहस्यमयी आवाज़ को दुनिया में तकरीबन 10 प्रतिशत लोगों ने सुना है। आगे वो लिखते हैं कि हम रहस्यमयी आवाज़ अमेरिका द्वारा अपनी पनडुब्बियों तक संदेश पहुंचाने के लिए टेलीफोन और एयरक्राफ्ट के इस्तेमाल की आवाज़ भी हो सकती है। नासा के अनुसार पृथ्वी प्राकृतिक रूप से रेडियो ध्वनि का उत्सर्जन करती है। ये ध्वनि धरती में से हमेशा उत्सर्जित होती है, लेकिन ये हमें कभी-कभी ही सुनाई देती है। जैसे भूकंप के समय धरती के इस उत्सर्जन को हम साफ सुन सकते हैं, लेकिन आमतौर पर ये हमको सुनाई नहीं देती। लेकिन धरती का ये स्राव हमेशा होता रहता है।